Hi friends, hello and welcome to Rediscover Pompeii. तो क्या आपको पता है आज का दिन क्या है? खैर आज का दिन तो उतना इम्पोर्टेंट कुछ है नहीं बिकॉज़ आज twenty second of March 2021 है और शायद हम सब अपनी अपनी लाइफ के भागदौड़ में इतना ज़्यादा बिज़ी हो गए कि हमको याद ही नहीं कि आज से ठीक एक साल पहले यही twenty second of March 2020 एक हिस्टोरिकल, एक ऐतिहासिक दिन था। वो इसलिए क्योंकि उस दिन से हम सबकी ज़िंदगी जो है वो ऑलमोस्ट बदलने वाली थी या शायद बदल चुकी थी। उसके कुछ दिन पहले से हम सबकी लाइफ में चेंजेस आने लगे थे, लेकिन वो दिन था जिस दिन हम सब कुछ मतलब सब कुछ धीरे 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 जाते हुए देख रहे थे। उसके ठीक एक दिन पहले हमारे प्रधानमंत्री जी ने, मोदी जी ने ये सबसे रिक्वेस्ट किया था, ये अनाउंस किया था कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ march जो है उस दिन 22 march को janta curfew होगा। janta curfew यानी टोटल lockdown, 100% lockdown, जो पहली बार शायद मेरी लाइफ में मैंने तो पहली बार देखा है, और उसका पालन करें। और corona का जो चेन चल रहा था, जो शुरू हुआ था, उसको ब्रेक करने के, के लिए ये रखा गया था।
आज का दिन और दिनों से बहुत अलग है। आज janta curfew का दिन है और भगवान करे कि सब अच्छा हो जाए, सब कुछ ठीक हो जाए।
बिल्कुल।
और उसके बाद शाम को तालियां और थालियां बजाने का एक कार्यक्रम का भी उन्होंने रिक्वेस्ट किया था,
तो चलिए शाम के पाँच बजे हम चाहेंगे कि इस अच्छी सी मुहिम के हम एक भागीदार बने।
जो कि हुआ भी था बेसिकली। लेकिन शुरू से उस दिन सुबह से जो चीज़ मैंने नोटिस करी दैट वाज, ये मेरे लिए एक सच में एक बहुत ही, uh, बहुत ही memorable, बहुत ही मैं कभी नहीं भूल सकती इस चीज़ को, क्योंकि पहली बार मैंने ऐसा देखा कि जब बुरे से बुरा वक्त आता है, जब बहुत ही बुरा समय आता है इंसान की ज़िंदगी में और सब एकजुट हो जाते हैं उस टाइम पे, तब कोई भी भेदभाव नहीं रहता, कोई जाति धर्म किसी चीज़ का कोई भेदभाव नहीं रहता, क्योंकि ये महामारी भी एक ऐसी चीज़ थी, एक आ, कह सकते हैं हम कि एक प्रकृति ने हम सबको सिखा दिया कि जब बुरे से बुरा समय आएगा तब बेटा कोई भी जाति धर्म या फिर उम्र या फिर कहते हैं ना कि आ, आपका आपकी औकात भी नहीं देखेगी वो, सब पे एक साथ भारी पड़ेगा। <laughs> तो एनीवेज़ अभी तो हम हंस रहे हैं, लेकिन उस दिन ऐसा था। फिर सुबह से नोटिस किया कि चारों तरफ सन्नाटा, पूरा सुनसान, सड़कें बिल्कुल खाली, कोई कोई घर से नहीं निकल रहा था, दुकानें तो ऑब्वियसली बंद थी, ऑफिसेस तो उससे पहले से बंद थी, किसी ने घर से बाहर निकलने की कोशिश नहीं की। चिड़ियों के चहकने की आवाज़ ही भी शायद <laughs> पहली बार उस दिन सुना था अच्छे से।
और फिर पूरा दिन बिल्कुल सुनसान, बिल्कुल सन्नाटा सा फील हो रहा था। और ये सोच भी रहे थे कि शाम को पाँच बजे जो कार्यक्रम का जो है, जो तालियाँ और थालियाँ बजाने का, वो करेंगे कैसे, क्योंकि कोई आइडिया नहीं था। और मैं सोच रही थी कि क्या पता कैसे करूँगी ये और कोई करेगा भी कि नहीं। लेकिन जब शाम को पाँच बज रहे थे एंड मैं अभी आप लोगों को उस मेरे व्लॉग का कुछ हिस्सा दिखाती हूँ।
तो अब पाँच बजने में सिर्फ पाँच मिनट बाकी है और हमें ऑलरेडी चारों तरफ आसपास के घरों में, उनके बालकनीज़ में और शायद छतों पर लोग पहुँच चुके हैं। मुझे आवाज़ें भी सुनाई दे रही है।
जब ये मैंने, मैं व्लॉग कर रही थी, जब मैं वीडियो कर रही थी, तब मैंने सुना कि चारों ओर से ऑलरेडी शुरू हो गया है। लोगों ने ये तालियाँ और थालियाँ बजाना, घंटी बजाना, शंख बजाना, सब कुछ लोगों ने शुरू कर दिया है। And that was definitely an epic moment of my life, क्योंकि मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि इतने बुरे समय में सब एकजुट होकर इतना अच्छा उस चीज़ को करेंगे, उस चीज़ का पालन करेंगे। प्रधानमंत्री जी के रिक्वेस्ट का भी, उन्होंने निवेदन का भी हम सबने, पूरे देश ने उनका मान रखा। ये बहुत ही अच्छा लगा। एंड डेफिनेटली एक चीज़ और है, मुझे लगा कि उसके बाद उस वक्त डेफिनेटली हम लोगों को ये आइडिया था ही नहीं कि आगे का समय और भी इतना कठिन और इतना इतना डिफ़िकल्ट, इतना ख़राब, इतना बुरा समय आ रहा है और भी, क्योंकि ऑब्वियसली उसके बाद तो टाइम और भी बुरा था। कितने लोगों ने जानें खोई हैं, कितने लोग, कितने परिवार के लोगों ने अपने अपनों को जाते हुए देखा है और बहुत ही बहुत ही बुरा समय था। इनफैक्ट मेरे इमीडिएट फैमिली में नहीं, लेकिन मेरे बहुत ही अपनों का भी मतलब ये हुआ था, तो I know कि ये कितना डरावना था ये। लेकिन हाँ, इतने बड़े नेगेटिविटी से लड़ने के लिए उस दिन का वो पॉजिटिविटी, उस पॉजिटिव वाइब्स को क्रिएट करना बहुत ज़रूरी था। एंड डेफिनेटली हम सब सक्सेसफुल रहे, हम सब कामयाब रहे उस दिन। वो जो पाँच बजे से लेके ऑलमोस्ट साढ़े पाँच बजे तक चल रहा था, वो इतना अच्छा लगा, इतना ज़्यादा अच्छा लगा। मुझे लगा कि जैसे मैं पूरे देश को देख पा रही हूँ, क्योंकि जहाँ दूर दूर तक नज़रें जा रही थी, everybody was participating in that. So हर कोई एक दूसरे को ग्रीट कर रहे थे। उस दिन हम सब एक दूसरे को देख के मुस्कुरा रहे थे, हमारे नेबर्स को दूर दूर तक नज़रें जहाँ तक जा रही थी। और फिर उस दिन यूट्यूब्स पे भी, न्यूज़ चैनल में भी सब जगह छाए छा गए वो वीडियोस। खैर, वो वीडियो का पहले थोड़ा सा अब देख लेते हैं कि मैंने, क्योंकि मैं भी बहुत इमोशनल हो रही हूँ, काफ़ी नॉस्टैल्जिक हो रही हूँ, तो वो वीडियोस पहले थोड़ा सा देख लेते हैं।
सबने इस तरह से इस मूवमेंट को समर्थन किया हुआ है, इससे अच्छी और इससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकती थी। I am really proud of my country.
This was amazing experience. This was, this is almost one of the most amazing experiences of my life. ये एक दिखाना भी था कि वी आर ऑल टुगेदर, हम सब साथ में हैं और हम इस मुसीबत का सामना एकजुट होकर डट कर करेंगे।
तो वो वीडियोस देख के अब पता चल रहा है कि आज से ठीक एक साल पहले एक बहुत ही बुरे दौर की शुरुआत हुई थी, लेकिन हम सबने बहुत ही स्ट्रॉन्गली, बहुत ही कहते हैं ना कि एक ताकत के साथ, एक विश्वास के साथ हमने शुरू किया था वो। एंड हाँ, ये साल बहुत बहुत ही डिफ़िकल्ट था, बहुत डिफ़िकल्ट था हम सबकी लाइफ में। मतलब आ, कोई क्लास की बात नहीं करूँगी, एनी क्लास ऑफ पीपल, लेकिन सबकी ज़िंदगी में बहुत ही मुसीबतें आई। लाइक एक कहते हैं ना कि एक बहुत बड़ा recession, बहुत बड़ी क्राइसिस आई लोगों की, बहुत लोगों ने अपनी नौकरी गंवाई। एंड बट स्टिल एक हर हर तरह की मुसीबत के साथ लड़ना या फिर हर कठिनाइयों का सामना करना, कहते हैं ना कि we have to face the difficulties, fight करना सिखा दिया इस साल ने। 2020 को मैं बुरा कहूँ अच्छा कहूँ, आई डोंट नो, बट हाँ, बहुत सारी बुरी चीज़ों के साथ अच्छी चीज़ें भी हम लोगों ने सीखी कि कैसे पेशेंस रखते हैं, कैसे फाइटर बनना है एंड ऑल दैट। वेल, एक चीज़ और है कि आ, मेरे लिए ये आज का दिन भी बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए है, जैसे मैंने आ, आप लोगों को अभी दिखाया कि twenty second of March 2020 में जैसे Janta curfew था, एक ऐसी चीज़ें भी, ऐसी घटनाएं भी घटी थी। और आज के दिन my mom and dad they got vaccinated, they got the jabs and definitely उस टाइम पे तो ये सोचा ही नहीं था कि महामारी इतना बड़ा आकार लेगी। एंड सेकेंडली आज से ठीक एक साल बाद इसका वैक्सीनेशन आ भी जाएगा और वैक्सीन्स मेरे घर वालों को मिल भी जाएंगे। So I am really thankful to God, I am really fortunate, I must say कि ये अच्छी चीज़ें भी शुरू हो गई हैं। सो नाउ अब बहुत सारी अच्छी चीज़ें, तो कहते हैं ना कि एक बुरे बुरे दौर से हम गुज़र चुके हैं शायद, अब अच्छे वक्त का हम प्रे कर सकते हैं, अच्छे टाइम के लिए हम प्रे कर सकते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ और हो रहा है कि अब corona का सेकेंड फेज़ आ रहा है, फिर से सेकेंड वेव आ रहा है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी रीज़न इसलिए है कि बहुत सारे लोग हमारे कंट्री में बहुत सारे लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा हल्के में ले लिया है। कुछ लोगों ने ये भी सोचा है कि ठीक है वैक्सीन्स आ गए हैं, so we are now very free, हम फिर से फ्री हो जाएंगे, बिल्कुल जैसे आज से एक साल पहले लोगों ने सोचा था कि ऐसा कुछ नहीं है, इट्स वेरी इट्स ओके, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे कुछ नहीं होगा, या फिर ऐसे अभी भी मैं आज की तारीख में भी मैं बहुतों को ऐसे बोलते हुए सुन रही हूँ लाइक दे से बहुत ओवर कॉन्फिडेंट है कि मुझे कुछ नहीं होगा या फिर जो होना था हो गया, अब अब इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होगा। This is a very common thing अब लोग बोल रहे हैं। बट यही गलत है। The thing is first of all vaccine जो है वो वन नहीं, वो टू डोज का एक होगा। जिन्होंने लिया है उनको पता है, उसके ठीक एक महीने बाद एक और वैक्सीन का सेकेंड डोज जो है वो लेंगे तो वो कंप्लीट होगा first of all. Second thing is that vaccine लेने से ही सब कुछ सॉल्व नहीं हो जाएगा, क्योंकि ये एक रेमेडी कह सकते हैं हम उस चीज़ को थोड़ा सा हमारे इम्यून को, हमारे यानी जिनको सीनियर सिटीजन्स को या फिर हेल्थ वर्कर्स को जिन जिनको मिला है, उनको उस बीमारी से थोड़ा सा उनको बचाने के लिए। लेकिन ये पूरी तरह से नहीं बचाएगा, ये हमें सावधान रहना है। ऑलरेडी हम लोग को आदतें पड़ चुकी हैं मास्क, सैनिटाइज़र वगैरह की। It's okay okay. बहुत सारी चीज़ें, चीज़ों की आदत हमें पहले भी नहीं होती थी, लेकिन आज हमें आदत है। तो अगर ये अच्छी चीज़ है और अगर इससे कुछ आ, मतलब इस बीमारी को हम थोड़ा सा और रोक सकते हैं तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई गलत है, इसमें कोई प्रॉब्लम है। तो मुझे लगता है अभी भी हम सबको फिर से फिर से नहीं, एक्चुअली हम सबको अभी भी सावधान रहना चाहिए। हम सबको वैसे ही उतने ही मतलब कहते हैं ना कॉन्शियस और अवेयर होके चलना चाहिए। तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगी, मैं आप सबसे, आप सब दोस्तों को मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ आप खुद भी इस चीज़ के बारे में काफ़ी कॉन्शियस हो जाइए प्लीज़, और आपके आसपास सबको बताइए, क्योंकि आप अभी अगर देखेंगे, आप चाहे किसी भी शहर के हो, अगर आप बाहर निकलेंगे तो आप देखेंगे कि ज़्यादातर लोग मास्क नहीं पहन रहे, उसको उतना इम्पोर्टेंट नहीं समझ रहे हैं, सोचते हैं कि शायद अब कुछ नहीं होगा, जो होना था हो गया, अब कुछ नहीं होगा। No, this is absolutely wrong. शायद आपको कुछ ना हो, भगवान करे आपको कुछ ना हो, लेकिन शायद आप किसी और के लिए करियर बन सकते हैं। आपसे ज़्यादा वीक जो हैं, शायद आपकी वजह से उनको फिर से वो हो सकता है। और जान जाए ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन काफ़ी पैसे निकल जाएं ये काफ़ी संभव है, काफ़ी पॉसिबल है। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा इस चीज़ को लेके कॉन्शियस हो जाइए। मुझे नहीं लगता इसमें कोई प्रॉब्लम है। प्लीज़ जैसे जैसे सरकार की तरफ से, government की तरफ से जो जो भी इंस्ट्रक्शंस या फिर जो कह रहे हैं ना कि उसको रोकने के लिए जो जो भी हमें करना चाहिए, प्रिकॉशनरी मेजर्स, उस चीज़ का फॉलो करें। और कोशिश करते हैं साथ, जिस तरह से हम सबने मिलके आज से एक साल पहले एकजुट होके हमने कोशिश की थी, तो ट्राई करते हैं फिर से कि टोटली अगर हम इस चीज़ को अपने हैबिट में डाल लें तो शायद एक एक मतलब ऑलरेडी हम काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गए हैं। एक साल में बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकल के आ चुका है। तो क्या पता कि शायद twenty second of March two thousand twenty two हम सब के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो उसके लिए हम प्रे करते हैं। Let's wish and let's pray together कि आज से ठीक एक साल बाद हम फिर से ऐसे ही इसी व्लॉग को लेके रिकॉल करेंगे, memory को रिकलेक्ट करेंगे और हम उस वक्त सब खुश रहेंगे। हम कोशिश करेंगे कि हम उस वक्त सारी अच्छी बातें शेयर करें और शायद सबकी लाइफ में अच्छी चीज़ें उस वक्त तक हो चुकी होंगी। ठीक है दोस्तों, सो नहीं, डोंट वरी, मैं एक साल बाद आपसे नहीं मिल रही हूँ। I am going to meet you very soon मेरे अगले व्लॉग में। एनीवेज, तो तब तक के लिए आप सब अपना अपना ध्यान रखिएगा। एंड येस ऑफ कोर्स, मैं तो बातों बातों में भूल ही गई कि अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ उसको लाइक और शेयर ज़रूर करना। And if you have to say anything about it तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स में भी ज़रूर बताना। And if you haven't subscribe to my channel yet तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को भी प्रेस करना मत भूलना। ओके, तो बहुत जल्दी मिलेंगे मेरे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।